Hello everyone, welcome to GATE Adda247। So ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत इंफॉर्मेटिव है जो gate 2023 में अपीयर होने वाले हैं and for the branch electronics and communication. So यहाँ पे मैं आपके लिए 21 day plan for GATE 2023 लेके आया हूँ। Today is fourteen of January और आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ये डेट आप आपके दिमाग में फिटेड होना चाहिए, फिफ्थ फरवरी है ना, पाँच फरवरी, फाइव फरवरी आपके दिमाग में फिटेड होना चाहिए और आफ्टरनून सेशन, ठीक है। सो इस वीडियो पे मैं बात करूंगा कि आप बेसिकली ये 21 डे को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं और आप उसी वे पे यूटिलाइज करिए तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली आप बहुत अच्छा gate 23 में अचीव कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो मेरा टॉपिक का नाम है, देख सकते हैं, 21 day plan for GATE 23 for electronics and communication dedicated to electronics. आपका एग्जाम डेट फिफ्थ फरवरी है, timing is 2:30 P M to 5:30 P M, ठीक है। तो टाइमिंग आपके दिमाग में सेट होना चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों अभी मैं बताऊंगा। सो, सबसे पहले Electronics and Communications पे मैं नंबर ऑफ सब्जेक्ट की मैं बात करता हूँ। हमारे पास नंबर ऑफ जो सब्जेक्ट्स हैं this is 10। So number of subjects including aptitude is equal to आपके पास 10 सब्जेक्ट्स हैं। uh, अभी मैं मान के चलता हूँ rather than aptitude near about सभी सब्जेक्ट का वेटेज सेम है। एप्टीट्यूड को मैं इजी की कैटेगरी में रखता हूँ, तो इन जनरली 10 सब्जेक्ट्स को मैं सेम कैटेगरी सेम लेवल पे रखता हूँ, तो 100 मार्क्स 10 सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो एवरी सब्जेक्ट का वेटेज या आपको कितना वहाँ पे डिवोट करना है टाइम, तो मैं बोलता हूँ 10%। तो ईच सब्जेक्ट 10% आपको डिवोट करना है। सो, हमारे पास अभी 21 डेज है, ठीक है, 21 डेज डेज है। मैं चाहता हूँ जो लास्ट का वन डे है, है ना, लास्ट का जो वन डे है आप उसको थोड़ा सा डिफरेंट वे पे यूटिलाइज करिए। तो बेसिकली 20 डे की अभी मैं बात करने वाला हूँ। सो वी हैव 20 डेज, है ना, हमारे पास अभी 20 डेज है। और 20 डेज में देखिए आप क्या कर सकते हैं, है ना, और आपको एग्जैक्टली क्या करना चाहिए। I hope आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया होगा, नहीं हुआ है तो रेगुलरली आप उसे पढ़ते रहिए, है ना। अगर I hope आपने पी वाई क्यू सॉल्व कर लिए होंगे, नहीं हुए हैं तो मैं उसके लिए भी आपको टाइम दूंगा, आप वो पी वाई क्यू को साथ में लगाते रहिए, ठीक है। सो नेक्स्ट 20 डे हमें क्या करना है, तो सर ये नेक्स्ट 20 डे को बेसिकली सबसे पहले इस 20 डे से हम 10 डेज को निकाल लेते हैं अलग, है ना। सो नेक्स्ट 10 डेज हमें क्या करना है, ठीक है, नेक्स्ट 10 डेज हमें क्या करना है, आ, या ये आपकी चॉइस है कि आप 20 डे को 10 10 के दो स्लॉट में बांट लेते हैं या अल्टरनेट स्लॉट में बांट लेते हैं, ठीक है। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, 10 सब्जेक्ट्स है, है ना। सब्जेक्ट का अगर मैं नाम यहाँ पे लिखता हूँ, मैं शॉर्टकट में भी लिखता हूँ ना, नेटवर्क एनालिसिस है आपके पास, सेकंड नंबर पे आपके पास एडीसी है, थर्ड नंबर पे आपके पास सिग्नल एंड सिस्टम है, फोर्थ नंबर पे आपके पास एनालॉग है, फिफ्थ नंबर पे आपके पास डिजिटल है, डिजिटल है, ठीक है। सीओए को मैं इसी के अंदर लेता हूँ, है ना। सिक्स नंबर पे आपके पास ई एम एफ टी है। सेवन नंबर पे आपके पास यहाँ पे, सेवन नंबर पे आपके पास Communication है। एट नंबर पे आपके पास यहाँ पे, एट नंबर पे आपके पास यहाँ पे आ, हमारे पास अभी दिस इज नेटवर्क एनालिसिस, है ना। एट नंबर पे मेरे पास है कंट्रोल सिस्टम और नाइन नंबर पे है हमारे पास मैथमेटिक्स को हम मैथ्स लिख लेते हैं, और टेंथ नंबर पे हमारे पास है जनरल एप्टीट्यूड को चलिए हम एप्टीट्यूड लिख लेते हैं ना, एप्टीट्यूड। सो बेसिकली आपको यहाँ पे अब करना क्या है, आई होप कि आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, नहीं किया है तो आप पैरेलली उसको करते रहिए, है ना, side by side. I hope आपने सभी के पीवाईक्यू लगा लिए, नहीं लगाए हैं तो आप लगाते रहिए, ठीक है ना। आई होप आपने शॉर्ट नोट्स भी बना के रखे होंगे, नहीं बनाए हैं तो कोई बात नहीं है ना, आपने जो किया है दैट इज गुड, जो नहीं किया है again that is good. So आपको करना क्या है, सबसे पहला काम, सबसे इंपॉर्टेंट, एवरी सब्जेक्ट्स आपको एवरी सब्जेक्ट्स को वन डे देना है, वन डे आपको देना है इस सब्जेक्ट को, है ना, one day for every subjects and this is for the revision. अगर मैं यहाँ बात करता हूँ, so one day for each subjects, है ना, one day for each subjects आपको क्या करना है, this is for the revision, है ना, रिवीजन करना है, ठीक है। अब सर ये रिवीजन पे हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपका जो क्लास नोट्स होगा आप उसे कंप्लीट रिवीजन कीजिए, है ना। अगर आपने उसके बाद शॉर्ट नोट्स बनाया होगा तो उस शॉर्ट नोट्स को उसके बाद रिवाइज कीजिए, और उसके साथ साथ अगर आपके पास और एक्स्ट्रा टाइम है, है ना, डेफिनेटली यहाँ पे टाइम होगा, और अगर आपने पीवाईक्यूज नहीं लगाया है तो आप उस सब्जेक्ट के वहाँ पे कुछ पीवाईक्यूज को देख सकते हैं। तो बेसिकली इस रिवीजन पे मुझे तीन चीज़ों पे फोकस करना है। फर्स्ट, आपको यहाँ पे फोकस करना है कि आपको अपने नोट्स को रिवाइज करना है, आपको अपने शॉर्ट नोट्स को रिवाइज रिवाइज करना है, है ना, ठीक है। आप इसको शॉर्ट बोलिए, S H O R T की बजाय शॉर्ट नोट्स, है ना। आपको अपने शॉर्ट नोट्स को रिवाइज करना है और इसके साथ साथ आपको पीवाईक्यू को रिवाइज करना है, ठीक है सर। लेकिन इसके बाद मुझे थोड़ा सा और टाइम चाहिए, है ना। If possible, if possible so आप सेम डे वन टेस्ट दे दीजिए, one test for same subjects, है ना, इसी सब्जेक्ट का सब्जेक्ट वाइज अगर आपके पास टेस्ट अवेलेबल है, अवेलेबल है तो दीजिए, नहीं है तो आप इसी वर्क को कंप्लीट कीजिए, इसी वर्क को कंप्लीट कीजिए, ठीक है। तो आपको ये काम कंप्लीट करने में टेन डे लगेंगे, ठीक है। अब सपोज फॉर एग्जांपल कि आपने पीवाईक्यू कुछ आपके बचे हुए हैं, है ना, तो आप उन पीवाईक्यू को सॉल्व करते रहिए जिन भी सब्जेक्ट के बचे हुए हैं। और अगर आपको लगता है कि सर कुछ सब्जेक्ट आपकी पढ़ना पेंडिंग है तो उन सब्जेक्ट को भी आप पढ़ते रहिए। इनमें से आप जैसे शॉर्ट नोट्स नोट्स में आप फिर शॉर्ट नोट्स को हटा सकते हैं। मैंने इसलिए बोला एक बार आप नोट्स रिवाइज करते हैं और फिर शॉर्ट नोट्स रिवाइज करेंगे तो इनडायरेक्टली आप अपनी मेमोरी को चेक कर रहे हैं कि वो चीज़ आपकी माइंड पे फीड हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। और पीवाईक्यू एक बार देखने के बाद आपको कुछ लगेगा हाँ कुछ कुछ अच्छे ट्रिक्स, कुछ कुछ अच्छे क्वेश्चंस आपको वहाँ पे डेफिनेटली आपके दिमाग में फीडेड हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आपने पहले अच्छे से कर लिए हैं ये चीज़ तो टाइम कम लगेगा, आप साथ में एक टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ आपके पैरेलल जो भी टास्क है आप उसे कंप्लीट करिए। सो बेसिकली यहाँ पे इस काम को कंप्लीट करने के लिए सर हमें टेन डेज की रिक्वायरमेंट होगी। कितने डेज की रिक्वायरमेंट होगी? टेन डेज की। अब एक स्टूडेंट होगा कि कंटिन्यूअस टेन डे देगा और एक स्टूडेंट हो, होगा कि जो अल्टरनेट टेन डे देगा, है ना, अल्टरनेट टेन डे देगा। तो मैं चाहता हूं आप ये काम कंटिन्यूअस टेन डे कीजिए, ठीक है। लेकिन आप एक और काम कर सकते हैं कि दो सब्जेक्ट के बाद आप बीच-बीच में और एक्स्ट्रा टाइम निकाल के या एक दिन आप कुछ-कुछ मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। सो आप बीच-बीच में एक दो मॉक टेस्ट दीजिए। इस टेन डे के बीच में एटलीस्ट आप कोशिश करिए थ्री मॉक टेस्ट देने का, है ना, थ्री मॉक टेस्ट देने का। डेफिनेटली आपके रिवीजन के काम कंप्लीट नहीं होंगे, हो सकता है मॉक टेस्ट में कम मार्क्स आए, नो वरी। तो आप ये मॉक टेस्ट दीजिए इस टेन डे के बीच में थ्री मॉक टेस्ट। तो मैं मान के चलता हूं कि अगर आप अपनी ये जर्नी स्टार्ट करते हैं आज से, टुडे is fourteen of January, तो नेक्स्ट टेन डे पे आपका ये टास्क कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट टेन डे पे आपका ये टास्क कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। uh, इसके बाद आपको क्या करना है, एवरी डे, इसके बाद आप क्या करिए, एवरी डे, एवरी डे आप क्या करिए, वन मॉक आपको देना है, वन मॉक टेस्ट, ठीक है। एक मॉक टेस्ट एक दिन में दीजिए और ये आपका फिक्स होना चाहिए टू थर्टी पी एम से टू थर्टी पी एम से फाइव थर्टी पी एम के बीच आपका ये मॉक होना चाहिए, ठीक है। टू थर्टी पी एम से फाइव थर्टी पी एम के बीच ये मॉक टेस्ट आपका होना चाहिए, ठीक है। और ये आप काम कीजिए और जो भी इसमें गलतियां होंगी इसको रिवाइज कीजिए और यहाँ पे आप इसका रिव्यू देखिए, है ना, आपको आप इसका रिव्यू देखिए, जो भी गलतियां हैं उसे फाइंड आउट कीजिए, तो एनालिसिस कीजिए, रिव्यू एंड एनालिसिस, है ना, आप यहाँ पे एनालिसिस कीजिए, ठीक है। सो बेसिकली आपका ये प्लान होना चाहिए, है ना। टेन मॉक टेस्ट मैंने यहाँ बोले हैं, थ्री मॉक टेस्ट मैंने यहाँ बोले। आप यहाँ, यहाँ से आप जब यहाँ मॉक में आएंगे आप देखेंगे कि यहाँ मॉक में हो सकता है आपके कम मार्क्स आ रहे हो, लेकिन यहाँ आपके मॉक में ज्यादा मार्क्स आने लगेंगे, ठीक है। तो आपको बेसिकली ये काम यहाँ पे करना है, ठीक है। और लास्ट वन डे जो बचेगा, मैं चाहता हूँ आप रिलैक्स कीजिए, है ना। आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशंस करिए, क्या लेके जाना है क्या नहीं लेके जाना है, आपका स्क्राइबल पैड को कैसे यूज करेंगे, कैलकुलेटर, आप लास्ट के एक दिन पहले कैलकुलेटर के प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो लास्ट वन डे पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लास्ट वन डे, है ना, आप यहाँ कैलकुलेटर की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, तो मैं एक बार जल्दी से इसे रिवाइज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको क्या प्लान दिया है। ठीक है, सबसे पहले जितने भी मॉक टेस्ट होंगे इसी टाइम पे देना है, ये आप क्लियर रहिए। फिफ्थ फरवरी को एग्जाम होगा, फोर्थ फरवरी को आप पूरे कैलकुलेटर की एक बार अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। सो आपके पास टेन सब्जेक्ट्स हैं, टेन सब्जेक्ट एवरी डे आप ये काम करेंगे नेक्स्ट टेन डे तक। उस टेन डे के बीच में आपको तीन मॉक टेस्ट देना है और उसके बाद एवरी डे एक मॉक देना है, सेम टाइम पे देना है और उस मॉक टेस्ट की आपको रिव्यू करना है और उसकी एनालिसिस करना है, वहां आपकी गलतियां फाइंड आउट करनी है और उस चीज को सुधारना है। सो, आपका नेक्स्ट 21 डे का ये प्लान होना चाहिए। लास्ट एक दिन पहले आपको कैलकुलेटर की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, चलिए मेरी तरफ से आप सभी को wish you all the best. आप अच्छे से पेपर दीजिए and thank you everyone and जय हिंद।